आप सभी को जय श्री कृष्णा राधे राधे। तो आज फिर सुनाते हैं एक लड्डू गोपाल की ऐसी सत्य घटना जिसको सुनकर आपको बहुत सारी जानकारी मिलेंगे। तो अगर आप भी लड्डू गोपाल की सेवा कर रहे हैं और आपको बहुत सारी जानकारियां नहीं है लड्डू गोपाल की सेवा में और आपको लग रहा है कि लड्डू गोपाल कोई हमारी अनुभूति नहीं करा रहे हैं, तो ये वीडियो जरूर लास्ट तक देखिएगा। आपको जो भी आपके क्वेश्चन होगी, जो भी आपके मन में डाउट होंगे वो क्लियर होंगे, क्योंकि इस सत्य घटना के माध्यम से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और अगर वीडियो में न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो ये सत्य घटना है। मेरे ही पड़ोस में एक अभी न्यू शिफ्ट हुई है, वो रहती है मीना जी, जिनका नाम है। तो मीना जी बताती है कि उनके साथ क्या हुआ था। लड्डू गोपाल की सेवा बहुत दिनों से कर रही है और उनके घर में लड्डू गोपाल कैसे आए हुआ, उनके साथ कैसी अनुभूति कराते हैं, नहीं कराते, ये सब कुछ आप इस स्थिति घटना के माध्यम से सुनिए। तो मीना जी कहती है कि मेरे घर में लड्डू गोपाल तो हो गए, डेढ़ साल हो गए, लेकिन आज तक मुझे उनका कोई भी ऐसा अनुभव नहीं हुआ, कोई भी ऐसी अनुभूति नहीं हुई जैसे मैं सबके अधिकतर लड्डू गोपाल के वीडियो देखती थी, सब लोग कहते थे और बहुत सारी मैंने ऐसे सत्य घटनाएं आपकी भी मैंने चैनल में बहुत सी सत्य घटनाएं सुनी हैं, तो उसके माध्यम से मुझे ऐसा लगता था कि मेरी क्यों नहीं करा रहे हैं, क्या ऐसी मुझे गलती हो रही है मेरे से जिसकी वजह से मेरे लड्डू गोपाल जो है अनुभूति नहीं करा रहे हैं। तो ऐसे ही मैंने एक बार पूछा कि क्या कैसे सेवा करते हो आप, क्योंकि वो आती रहती है, घर देखती रहती है लड्डू गोपाल की सेवा और वो सब चीज़, तो उन्होंने सब कुछ बताया। पहले तो उन्होंने बताया कि उनके पास लड्डू गोपाल कैसे आए, तो वो कहती है कि मैं सबको देखती थी सेवा करते, तो मैंने सोच लिया था कि मैं जब भी लड्डू गोपाल लूंगी तो वृंदावन से लूंगी और थोड़ी बड़े रूप में लड्डू गोपाल लूंगी जिनकी सेवा करने में थोड़ी भाव उनके वो लगेंगे। मैं इस उससे लिए थी कि मुझे भी कुछ अनुभूति होगी लड्डू गोपाल की, मैं भी उनसे बातें करूंगी, वो भी मेरे से बात है, मतलब ऐसे अनुभव से होने लगते हैं। लेकिन इतने दिनों से सेवा करते हो गए, मुझे आज तक उनकी ना तो कभी सपने में देखे ना तो कोई ऐसी अनुभूति हुई जैसे भी और भी भक्तों के साथ वो करते हैं। तो मैं मन ही मन सोचती रहती हूँ कि मैं ऐसे क्या भर्ती कर रही हूँ जो कि ना तो मैं कभी लहसुन प्याज वाला, कभी आज तक मैंने भोग लगाया, और जब से मैं लड्डू गोपाल को लेकर आई हूँ तब से मैं सात्विक हो गई हूँ एकदम पूरा। कभी लहसुन जब से घर आए हैं तब से कभी लहसुन प्याज का मैंने भोग नहीं लगाया और ना मैं खुद खाती हूँ, इतने अच्छे से रखती हूँ, इतने अच्छे से सेवा कर रही हूँ। मैं अपनी तरफ से सौ प्रतिशत दे रही हूँ, लेकिन अनजाने मेरे से क्या गलती हो रही है।
मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। कहती है कि मैं वृंदावन जाकर फिर जो भी मेरे मन में था कि ये मेरा पूरा हो जाए, फिर मैं लड्डू गोपाल की सेवा में शुरू करूँगी तो वह काम होने के बाद यह वृंदा बन जाती है और वृंदावन से वहीं से लड्डू गोपाल को लाती है। वृंदावन से ही और अपने घर में सेवा शुरू कर देती है। लेकिन सेवा के दौरान उनसे ऐसी गलतियाँ होती है। मैं जैसे जैसे मैंने पूछा कि ये क्या भोग लगाती हो, तो बोले कि मैं बिना लहसुन प्याज का भोग लगाती हूँ, कुछ भी ऐसा भोग नहीं लगाती हूँ जिससे कि उनको परहेज हो और वो भोग ना लगा पाए। तो मैंने कहा घर में लहसुन प्याज बनती है। बोले घर में बनती है लेकिन मेरे लड्डू गोपाल एकदम अलग है, उनका खाना एकदम अलग है, सब कुछ और। ऐसे में वो करती हूँ और रखी भी मंदिर में रघु, कोई ऐसा छुआछूत वाला नहीं कि कभी लहसुन प्याज का कुछ बन रहा है तो उनके पास तक कभी कुछ पहुँच रहा हो, कभी ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो फिर मैंने बोला तो फिर और कैसे करती हो क्या वो बहुत सारी चीजें मैंने पूछा। तब मुझे एक ऐसी बात का पता चला जिसके मतलब हम जाने अनजाने वो इतनी बड़ी गलत समझ में नहीं आता कि ये हमसे गलती हो रही है, हम ये गलती कर रहे हैं क्योंकि इस बारे में हम कभी सोचते नहीं हैं। वो क्या करती थी कि भगवान को नहलाती थी और लड्डू गोपाल का जो जल था वो किस में डालती थी, गमले में डालती थी। और ये हम सब भक्तों के साथ होता है। यही हमारी सबसे बड़ी गलती होती है जो कि हम जाने अनजाने बहुत बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि कोई भी इंसान भगवान को, जैसे हम सब भक्त हैं लड्डू गोपाल के, हम भगवान को नहलाते हैं तो अधिकतर क्या करते हैं कि भगवान का स्नान वाला जो जल है वो गमले में ही डालते हैं, क्योंकि इस वजह से कि कहीं और ना डालें, उसमें इतना पता है हमें कि कहीं और डालेंगे तो उसका पाप लगेगा, इसलिए गमले में डाल दें। लेकिन ये भूल जाती हैं कि कौन से गमले में डालें और कैसे गमले में डालें। अब वो क्या करती थी, मीना जी की पूजा करती थी, स्नान कराती थी, भोग लगाती थी, सब कुछ विधिवत स्नान ध्यान सब कुछ उनका चलता था, लेकिन अनुभूति नहीं होती थी। बस गलती यही होती थी। क्या होती थी कि वो डाल देती थी गमले में और उस गमले में डाल तो दी, लेकिन वो डालने के बाद जो गमले से वो जल बह रहा है, निकल रहा है, क्योंकि इतना ध्यान से डालना चाहिए कि हमारा दल है वो बाहर न जाए। और फिर कौन से जैसे उनके घर में सारे भगवान रखे थे, उसमें शिव जी भी थे, शिव परिवार पूरा था, दुर्ग जी, हनुमान जी, सब कुछ, और कन्हैया जी को ये भगवान पहले से थे और कन्हैया जी अभी वो लेके आए थे। अब सबको साथ में नहला के वही जल, शंकर जी का जल, वही लड्डू गोपाल का जल, एक ही उसमें कटोरी में नहला के और एक ही साथ कभी तुलसी के गमले में डाल दिए।
कभी पेड़ पौधे और आप लोगों को ये बात शायद पता है नहीं पता है, लेकिन इस वीडियो के माध्यम से आपको ये जानकारी मिलेंगे कि जो हमारे शंकर जी का जल होता है वो तुलसी में कभी नहीं डालना चाहिए, वो और पाप के भागी लगते हैं, अनुभागी होते हैं। शंकर जी के स्नान का जल वो अलग पौधे में डालो, या तो आप दो बार में डाल दो या आपके फूल लगे हैं आप उसमें डाल दो। और एक बात और कि शंकर जी और लड्डू गोपाल को एक ही साथ सी क्यू एस में स्नान नहीं कराना चाहिए, अलग अलग कराओ। शंकर जी वाला जल आप एक अलग उसमें रख दो, डाल दो। आप पेड़ पौधों में तुलसी में मत डालो, लेकिन आप इनका लड्डू गोपाल जी का जो स्नान कराएंगे उसका जल आप तुलसी में डाल सकते हो, लेकिन शिव जी का जल आप उसमें नहीं डालोगे। और मीना जी क्या करती थी, क्योंकि इनकी अभी अभी सेवा शुरू हुई थी, अभी इतनी जानकारी नहीं थी, कभी किसी से पूछा नहीं था, तो वो यही करती थी, वो सब साथ में सारे भगवान को नहलाती थी, उसी उसमें लड्डू गोपाल को भी नहलाती थी। सारा जल एक करके तुलसी का बड़ा सा तुलसी चौरा जो होता है उसमें जाके वो डाल देती थी। तो यही उनको वो लगता था, मतलब इसी वजह से भगवान वो नहीं थे उनसे, मतलब उनके जो लड्डू गोपाल थे वो जागृत नहीं थे, उनकी पूजा सुई, क्योंकि पैरों में इतना पाप लगता है। ये स्नान का जल अगर हमारे एक बूंद भी कहते हैं ना, जब सूर्य भगवान को जल चढ़ाते हैं तो उसका जल हम पैरों में, सूर्य भगवान हो या कोई से भी भगवान हो, भगवान के स्नान का जल कभी भी पैरों में नहीं आना चाहिए। इतने सावधानी पूर्वक हमें जल का जो निर्माण होता है, जल का विसर्जन होता है, वो बहुत सावधानी पूर्वक करना चाहिए कि वो जल इतने आराम आराम से आप डालो पौधों में कि नीचे ना जाए, बिल्कुल सूख जाए। मतलब जैसे सूखे गमले होते हैं ना, सुबह सुबह आप डालोगे तो बिल्कुल नीचे तक नहीं पहुंचेगा, थोड़ी थोड़ी करके जिसमें कि वो जल नीचे अपना बह पाए। और यही गलती होती थी मीना जी से, जो कि उनकी लड्डू गोपाल बिल्कुल भी अनुभूति नहीं कराते थे। फिर जब ये बात पता चले तो फिर उन्होंने अपनी पूजा में सुधार किया और अब भगवान की कृपा से अब वो बताती है कि मुझे उस मतलब ये जो सुधार हुआ था उसके बाद से उनको कई बार लड्डू गोपाल के सपने में दर्शन हो गए हैं, क्योंकि ये सब वो जो होती है ना जाने अनजाने जो गलतियां होती हैं, हमें लगता है कि हम तो बहुत अच्छे से सेवा कर रहे हैं, हमारी सेवा में कोई गलती नहीं होती, हो रही है तो फिर हमें अनुभूति क्यों नहीं होती। तो बस यही छोटी मोटी जो गलती होती है, लेकिन भगवान जो होते हैं ना वो किसी ना किसी माध्यम से हमारी गलतियों को सुधरवा देते हैं। देखो अगर ऐसा वीडियो अगर सुनीता जी ना मीना जी ना देखी होती या किसी ऐसे भक्त से मेरे से नाम जुड़ी होती तो उनको भी ये जानकारी ना होती। तो ऐसे ही हमें एक दूसरे के माध्यम से लड्डू गोपाल की सेवा की जानकारी पता चलती है कि कैसी सेवा करना चाहिए और क्या उनसे उनकी सेवा में क्या हमसे गलती हो रही है, कोई त्रुटि तो नहीं हो रही है। तो ऐसे वीडियो के माध्यम से, और ये वीडियो भी उन्हीं के पास पहुंचता है जो लड्डू गोपाल जिनके पास पहुंचाना चाहते हैं, जो इसका लाभ लेना चाहते हैं, उन्हीं के पास ऐसे वीडियो पहुंचते हैं जो लड्डू गोपाल से जुड़े होते हैं, जो भगवान से जुड़े होते हैं। तो ऐसी गलतियां होती हैं, हो जाती है। जानिए अनजान भगवान हमारे बहुत दयालु हैं, बहुत कृपान, उन सारी गलतियों को माफी करते हैं, जैसे कि ये मीना जी के साथ हुआ। उन्होंने अपनी सेवा में सुधार लाया और अब उनको बहुत अनुभूतियां होती हैं, बहुत कृपा करने लगे हैं। और सपने में अगर लड्डू गोपाल देखे या कोई भी भगवान दिखे ना, तो इसका प्रत्याशी यही परिणाम वो होता है, फल होता है। समझो आपकी सेवा भगवान स्वीकार कर रहे हैं और वो आपको दर्शन देते हैं इसी के माध्यम से कि वो आपकी सेवा स्वीकार किए। तो ऐसी थी ये सत्य घटना के इस वीडियो को बनाने का मतलब सिर्फ यही है कि जो भी जाने अनजाने आपसे गलतियां होती है वो गलती ना हो और कोई उद्देश्य नहीं है। सिर्फ यही उद्देश्य है कि आप सब लड्डू गोपाल की सेवा कर रहे हैं तो कोई त्रुटि ना हो और आप सबको भी लड्डू गोपाल की अनुभूति हो, आप सबके ऊपर लड्डू गोपाल की कृपा हो हो। अगर जाने अनजाने कोई सभी किसी भी वीडियो में आपको गलती लगे, कुछ लगे तो आप कमेंट के द्वारा बता सकते हैं, और अगर आपको कोई अनुभूति होती है तो ज़रूर कमेंट के द्वारा आप शेयर कर सकते हैं उस अनुभूति को, और आपको वीडियो अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ कमेंट के द्वारा आप बता सकते हैं। तो बोलिए लड्डू गोपाल की ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please likes, share and subscribe करिएगा। मिलते हैं किसी ने सत्य घटना के साथ। जब तक अपना ख्याल रख, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much करने के लिए। राधे राधे।